हेलो गाइस, जैसा कि आपको टाइटल से ही अंदाजा हो गया होगा कि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Journal Entries Of T D S. ये वीडियो उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है जो जाने वाले हैं अकाउंट्स की पोस्ट के इंटरव्यू के लिए या देना चाहते हैं अकाउंट्स का इंटरव्यू। तो इस वीडियो में हमारे साथ बने रहें। I am Turab Haider, senior account consultant in Attitude Academy. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे T D S journal entry concepts. बहुत सारे स्टूडेंट्स जाते हैं जब इंटरव्यू देने के लिए, तो जब उनसे अकाउंटेंट वहां पे पूछता है Journal Entry Of T D S, तो उनको टैली में तो Journal Entries आती हैं मगर वो टोटली ब्लैंक हो जाते हैं जब उनसे मैनुअली Journal Entries के बारे में T D S की कंसर्न किया जाता है। तो आज हमारा ये पूरा वीडियो जो है वो T D S की Journal Entry कंसेप्ट के बारे में है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इसे एंड तक देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं T D S की Journal Entry.
तो T D S की एंट्री समझने के लिए हमने प्रिपेयर की है ये पी पी टी। इससे हम आपको डिस्क्राइब करेंगे कि टैली में जो एंट्री पास होती है वो क्या होती है, और Journal Entry जब कोई आपसे पूछे कि भाई Journal Entry T D S की हम क्या पास कर सकते हैं तो वो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले समझ लेते हैं एक्चुअल में T D S है क्या। T D S means tax deducted at source. अब टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी और होता क्या है। T D S a type of direct tax है। इसको इम्प्लीमेंट करने का कंसेप्ट ये था कि पहले जो था इनकम टैक्स साल में एक बार भरा जाता था, तो क्या होता था डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से जो हमारा टैक्स कलेक्शन था वो रेशो बहुत कम था। तो गवर्नमेंट ने T D S को इम्प्लीमेंट किया ताकि उनको क्वार्टरली एक लमसम अमाउंट मिलता रहे एज ए T D S के रूप में। तो यहाँ पे हमने डेफिनेशन जो लिखी है वो लिखी है the concept of T D S was introduced with an aim to collect tax for the various source for income. तो मेन सोर्स क्या था? इनकम। जब भी कोई डिडक्टर डिडक्टी को पेमेंट करेगा, जब वो इनकम टैक्स एग्जेम्पशन लिमिट को क्रॉस करेगी तो डिडक्टर डिडक्टी को T D S deduct करके then उसको पे करेगा। ठीक है, ये कंसेप्ट हमारा ऐड किया गया। तो हम डिस्कस कर लेते हैं journal entries. Journal entries Tally में क्या पास होती हैं और कहाँ पे पास होती हैं, और अगर हम मैनुअल Journal Entry किसी को एक्सप्लेन करना चाहें तो वो Journal Entries क्या होंगी। ठीक है, तो T D S का कंसेप्ट क्या है, जब हम किसी को कोई एक्सपेंस यानी अब उसकी इनकम होगी, हमारा एक्सपेंस होगा, पे करेंगे तो at a time of the payment आप T D S deduct करके then deductee को पे करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, Journal Entries पास करते हैं एफ सेवन में। अगर टैली की बात करें तो एंट्री क्या पास होती है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, यानी आप सपोज कीजिए रेंट एक्सपेंस पे कर रहे हैं किसी को, कन्वेंस एक्सपेंस पे कर रहे हैं, तो वो डेबिट होगा जिस भी अमाउंट से हो रहा है, टू पार्टी आएगा और to T D S on expense आएगा। ठीक है, तो यहीं पे T D S deduct हो जाएगा। Then payment में हम एंट्री पास करेंगे party to bank, and then next entry payment में गवर्नमेंट को अगर हम T D S चालान टू एटी वन जमा करा रहे हैं तो T D S on expense debit to bank की एंट्री यहाँ पे पास करेंगे।
उसके बाद अगर हम बात कर लें Journal Entry कंसेप्ट की, तो वहां थोड़ा सा चेंज है। वहां क्या चेंज है, indirect expense debit to party पहली एंट्री हमारी थोड़ी सी चेंज हो गई है। वहां पे एट ए टाइम हमने टैक्स डिडक्ट नहीं किया, वहां पे हमने पहले जनरेट किया tax, indirect expense debit to party, and then after that party to T D S on expense की एंट्री अलग से पास की। उसके बाद हमने पेमेंट की पार्टी को, तो party account debit to bank किया, ठीक है। उसके बाद T D S on expense to bank same entry pass होगी जो टैली में हो रही थी वही सेम हम Journal Entry में भी पास करेंगे। तो आपको कंसेप्ट समझ में आया होगा कि टैली में Journal Entry क्या पास होती है। अगर कोई आपसे मैनुअली जर्नल एंट्रीज पूछता है कि टीडीएस के केस में आपको क्या Journal Entry पास करनी है, तो आप इस तरह से उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये है हमारे सामने Tally E R P nine versus journal entries के कुछ एग्जाम्पल्स। इन एग्जाम्पल से हम समझेंगे कि एक्चुअल में कौन सी एंट्री पास करनी है हमें टैली के अंदर और कौन सी एंट्री अगर हम किसी को बता रहे हैं या एक्सप्लेन कर रहे हैं Journal Entry के टर्म्स में तो कैसे एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ पे हैं एग्जाम्पल्स। पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को Universal Infotech received a bill from Raj agency for five lakh towards the advertising service rendered. तो राज एजेंसी से यूनिवर्सल इन्फोटेक ने एक एडवर्टाइजिंग सर्विस ली है, उसके लिए एक बिल चार्ज किया है। तो जब टैली की बात करेंगे तो टैली में हम एंट्री एफ सेवन में पास करेंगे, advertising expense debit to Raj agency to T D S on contractor. तो वहां पे पांच लाख रुपए पे हमारा पांच हजार रुपए जो है वो टैक्स कर दी कट गया है, यहाँ पे टेन परसेंट डिडक्ट हो गया है। तो चार लाख पचानवे हजार हम पार्टी को पे करेंगे और पांच हजार रुपए हम एज ए गवर्नमेंट को जमा कराएंगे टीडीएस के रूप में, ठीक है। अगर हम Journal Entry के कंसेप्ट में बात करें तो पहले एक Journal Entry आपको पास करनी पड़ेगी सेम क्वेश्चन की, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस पांच लाख रुपए टू राज एजेंसी पांच लाख रुपए, ठीक है। ये यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर हो गया। टैली में तो एट ए टाइम जब हम रेज कर रहे हैं बिल तभी हमने डिडक्ट करके दिखा दिया, और Journal Entry के कंसेप्ट में कहने का मतलब यह है टीडीएस तब डिडक्ट होता है जब हमारा टैक्स पे कर रहे हैं या हम पेमेंट पे कर रहे हैं, तब हमारा टैक्स डिडक्ट होगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है on second April payment of four lakh ninety five thousand is made towards bill number this to Raj agency for the purchase of advertising service. तो अब हम पेमेंट कर रहे हैं राज एजेंसी को, तो राज एजेंसी डेबिट होगा four lakh ninety five thousand rupees से टू बैंक, ठीक है। और अगर हम बात करें Journal Entry कंसेप्ट में, तो Journal Entry कंसेप्ट में अब हम पेमेंट कर रहे हैं तो टैक्स डिडक्ट करना पड़ेगा। तो राज एजेंसी पहले डेबिट करेंगे to T D S on contract पांच हजार रुपए से, और फिर राज एजेंसी को क्रेडिट कर देंगे हम डेबिट करेंगे, ठीक है, four lakh ninety five thousand to bank account credit कर देंगे, ठीक है। उसके बाद लास्ट में अगर हम गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं तो वहां पे सेम ट्रांजैक्शन है। यहाँ पे मई दो को Universal Infotech paid T D S of five thousand rupees toward advertising expense monthly month of April. April में जो उन्होंने ट्रांजैक्शन की थी तो अब वो उस बिल को पे कर रहे हैं, गवर्नमेंट को उसकी पेमेंट जमा करा रहे हैं चालान टू एट्टी वन के थ्रू रूप में। वो ऑनलाइन भी आप जमा करा सकते हैं और ऑफलाइन भी जमा करा सकते हैं। तो सेम यहाँ पे एंट्री होगी, Journal Entry भी, और अगर टैली की बात करें तो टैली में भी सेम एंट्री पास होगी, T D S on contract debit to bank, दोनों जगह सेम एंट्री होगी। तो
I hope कि आपको वीडियो समझ आया होगा। अगर समझ आया है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। Have a good day, thank you so much, bye bye.